नमस्कार दोस्तों, आप सभी का अपने YouTube channel study kp newton में स्वागत है। हम लोग देख रहे हैं chemistry है क्लास इलेवेंथ की जो पहला चैप्टर है यहाँ पर some basic concept of chemistry. तो यहाँ पर हम लोग देखेंगे, यहाँ पर ये चैप्टर है, कुछ बेसिक कॉन्सेप्ट हैं यहाँ पर, जैसे कि फर्स्ट नंबर यहाँ से हम लोग देखेंगे क्लासिफिकेशन ऑफ मैटर। मैटर को क्लासीफाइड करेंगे तो यहाँ पर हम लोग देखें नाइन्थ में पढ़ चुके हैं मैटर, तो मैटर को तो हम यहाँ नहीं बताएंगे कि नाइन्थ में पढ़े हैं। मैटर होता है which occupy space and has mass are known as matter. जो स्पेस को ऑक्यूपाई करते हैं, जो जिनको स्पेस ऑक्यूपाई करते हैं और जिनका मास होता है उनको मैटर कहते हैं। तो यहाँ पर हम लोग पढ़ेंगे यहाँ से क्लासिफिकेशन ऑफ मैटर से, राइट। तो यहाँ पर हम लोग देखेंगे क्लासिफिकेशन ऑफ मैटर में सबसे पहले देखेंगे यहाँ पर मैटर को क्लासीफाइड किया गया है टू टाइप से। फर्स्ट नंबर एक किया गया है फिजिकल क्लासिफिकेशन और दूसरा किया गया है हमारा केमिकल क्लासिफिकेशन, राइट। तो हम लोग यहाँ पर देखते हैं, पहले फिजिकल क्लासिफिकेशन देखेंगे और फिर देखेंगे केमिकल क्लासिफिकेशन। फिजिकली क्लासिफिकेशन किया गया है मैटर को। यहाँ पर हमारे सराउंडिंग में जो देखने को मिलते हैं मैटर, वो सॉलिड फॉर्म में मिलते हैं, दूसरे मिलते हैं लिक्विड फॉर्म में और तीसरे मिलते हैं गैसियस फॉर्म में। दो और स्टेट होती हैं मैटर की, एक होती है फोर्थ होती है प्लाज्मा स्टेट, प्लाज्मा होती है, और फिफ्थ स्टेज जो होती है बोस आइंस्टाइन कंडेंसेट, जिसको शॉर्ट में बीईसी बोलते हैं। तो यहाँ पर जो चौथी स्टेज है ये तो हमें यहाँ नहीं देखने को मिलती है, ये हमें मिलती है जो स्टार होते हैं, जैसे कि सन है, सन में देखने को मिलती है मैटर की जो फोर्थ स्टेज है, सन में जो लाइट दे रहा है वो मैटर की फोर्थ स्टेज ही है, राइट। और ना ही हमको ये बोस आइंस्टाइन कंडेंसेट मिलती है, बीईसी भी नहीं देखने को मिलती, ये आर्टिफिशियल है। तो यहाँ पर ये हमारी क्या है, तीन ही देखने को मिलती है यहाँ पर। यहाँ पर मैंने यहाँ पर नाइन्थ में ये भी पढ़ चुके हैं, इनका भी क्लासिफिकेशन कर चुके हैं, सॉलिड, लिक्विड और गैस का। सो यहाँ नहीं करेंगे, हम लोग देख रहे हैं केमिकल क्लासिफिकेशन। केमिकल क्लासिफिकेशन में मैटर को क्लासीफाइड किया गया टू टाइप्स। फर्स्ट नंबर एक प्योर मैटर होंगे और दूसरे जो होंगे हमारे सेकेंड होंगे इम्प्योर या इनको मिक्सचर कहेंगे, राइट। तो यहाँ पर प्योर जो मैटर होते हैं वो हमारे एक एलिमेंट होते हैं प्योर मैटर और एक कंपाउंड होते हैं, राइट। तो ये दो प्योर मैटर होंगे और दूसरे हमारे जो है मिक्सचर हैं। तो मिक्सचर हमारे टू टाइप के होते हैं, एक होमोजीनियस मिक्सचर और दूसरे होते हैं हेट्रोजीनियस मिक्सचर। सबको एक एक करके देखेंगे। यहाँ पर सबसे पहले देखते हैं हम लोग एलिमेंट। एलिमेंट क्या है देखिएगा, कह रहा है कि एलिमेंट आर द सबस्टेंस, ये भी एक सबस्टेंस है, ये क्या है, सबस्टेंस है। Element are the substance that can not decompose into simpler substance. देखिएगा ये एलिमेंट एक ऐसा सबस्टेंस है जिसको और सिंपलर, मतलब इसको और स्मॉलेस्ट पार्टिकल में नहीं तोड़ सकते हैं, सिंपलर सबस्टेंस में नहीं ब्रेक कर सकते हैं, तो उनको हम लोग क्या कहते हैं, एलिमेंट कहते हैं। जैसे कि बात करते हैं एलिमेंट हमारे जो होते हैं 118 एलिमेंट हैं अभी तक, जो टोटल 80 एलिमेंट हैं वो कितने हैं, one hundred एली one hundred one hundred eighteen element हैं।
तो यहाँ पर कुछ एलिमेंट के नेम है, जैसे कि हाइड्रोजन हो गया, सिंबल की बात करें तो एच, हीलियम है, हीलियम का सिंबल एच ही होता है, लिथियम है, लिथियम का सिंबल एल आई है, बोरान है, बहुत सारे हैं, तो बोरान का सिंबल भी होता है। ये हमारे क्या है, कुछ एलिमेंट है। तो देखिएगा यहाँ पर कहा गया है कि at present 118 element are known, 92 elements are found in nature, या अर्थ क्रस्ट कह सकते हैं। अर्थ क्रस्ट में 92 एलिमेंट्स होते हैं, बाकी जो होते हैं, जो बचे हैं हमारे 26 एलिमेंट हैं जो, जो आर्टिफिशियल होते हैं, इनको क्या किया जाता है, इनको सिंथेसाइज किया जाता है। ये हमारे क्या होते हैं, आर्टिफिशियल ही होते हैं, राइट। अगला यहाँ पर है, इसके बाद है यहाँ पर एलिमेंट को क्लासीफाइड किया गया है। एलिमेंट जो होते हैं, एक हमारे मेटल होते हैं, दूसरे हमारे नॉन मेटल के फॉर्म में होते हैं और तीसरे मेटलॉइड के फॉर्म में होते हैं। तो सबसे पहले देखते हैं मेटल्स। मेटल क्या होते हैं, देखिएगा, metal form cation by removal of electron. देखिए मेटल जो बनते हैं, यहाँ पर हम कह सकते हैं मेटल जो हैं इनको फॉर एग्जांपल जैसे कि हमारा सोडियम है, एलिमेंट है, ये एलिमेंट है, तो इसका जो एटॉमिक नंबर्स होता है 11 होता है। इलेक्ट्रॉनिक कन्फिग्रेशन करेंगे तो इसका होगा one S two, two S two और टू पी सिक्स और थ्री एस वन। तो आउटर मोस्ट सेल जो है, इसके आउटर मोस्ट थ्री सेल है, आउटर मोस्ट सेल थ्री है और आउटर मोस्ट सेल में इलेक्ट्रॉन जो है वो वन है। तो यहाँ पर इसके आउटर मोस्ट सेल में इलेक्ट्रॉन वन है, तो ये हमारे क्या हैं, ये सोडियम है, एक इलेक्ट्रॉन को डोनेट कर देता है, किसी अदर एटम को दे देगा। तो यहाँ पर ये हमारा सोडियम है, हमारा क्या होगा, मेटल। क्यों? क्योंकि ये एक इलेक्ट्रॉन को रिमूव कर रहा है। तो इस तरह से जो मेटल होते हैं वो कैटायन बनाते हैं। जैसे कि यहाँ पर ये सोडियम है और यहाँ पर एक इलेक्ट्रॉन इसने रिमूव कर दिया आउटर मोस्ट सेल से, तो एक इलेक्ट्रॉन निकल जाएगा, तो उतनी ही पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा, तो वन पॉजिटिव चार्ज, और ये इलेक्ट्रॉन का सिंबल है ई माइनस। तो यहाँ पर सोडियम ने क्या किया, एक इलेक्ट्रॉन को रिमूव कर दिया और कैटायन बना लिया, सोडियम कैटायंस बना लिया। तो जो भी मेटल्स होते हैं इलेक्ट्रॉन को डोनेट करते हैं, कैटायन बनाते हैं, तो उनको हम क्या कहते हैं, मेटल्स होते हैं सभी, राइट। जैसे कि यहाँ पर देखिएगा कुछ मेटल की प्रॉपर्टीज हैं। Metals are solid at room temperature. जो भी मेटल्स होते हैं वो सॉलिड होते हैं रूम टेम्परेचर। रूम टेम्परेचर मतलब है यहाँ पर 20 से 25 डिग्री सेल्सियस के बीच में जो मेटल्स होते हैं वो सॉलिड होते हैं। और यहाँ पर जैसे कि कुछ एक्सेप्शन है, जैसे कि मरकरी हो गई, गैलियम हो गए, ये हमारे लिक्विड फॉर्म में होते हैं, राइट। अगला है यहाँ पर जैसे कि मेटल्स हैव हाई डेंसिटी। जो भी मेटल्स होती हैं इनकी डेंसिटी हाई होती है, क्योंकि इनके बीच पार्टिकलों के बीच मेटल जो होते हैं ये सॉलिड होते हैं, और सॉलिड के होते हैं तो इनके बीच डेंसिटी क्या होती है, इनके सॉलिड जो होते हैं सॉलिड के पार्टिकलों के बीच में इंटरमॉलिक्यूलर स्पेस क्या होता है, कम होता है। तो इस तरह से इनकी डेंसिटी भी हाई होती है, क्योंकि इनके पार्टिकल जैसे कि ये हैं क्लोजली पैकेड होते हैं, तो इंटरमॉलिक्यूलर जो स्पेस होता है बहुत ही कम होता है इस तरह से, तो इनकी डेंसिटी भी क्या होती है, डेंसिटी भी हाई होती है, राइट, इस तरह से।
आगे है यहाँ पर देखिएगा, metals are good conductor of electricity and heat. तो जो भी मेटल्स होते हैं, हीट देखिएगा, कोई भी मेटल की रॉड होती है, जैसे कि आयरन की ये रॉड है, तो हम लोग यहाँ पे हीट करते हैं, आयरन की रॉड है और हम लोग इसको अगर हीट करते हैं, यहाँ पर मेटल की रॉड को हीट करेंगे तो यहाँ पर हीट करेंगे तो ये जो हीट है वो पूरे में फ्लो होने लगेगी, मेटल यहाँ भी रॉड गर्म हो जाएगी। तो इस तरह से ये हीट को क्या करते हैं, कंडक्ट या फ्लो होने देते हैं। इसी तरह से इलेक्ट्रिसिटी भी फ्लो होती है, तो ये मेटल जो भी होते हैं हीट एंड इलेक्ट्रिसिटी के गुड कंडक्टर होते हैं। तो ये कुछ प्रॉपर्टीज होती हैं। सबसे अच्छा बेस्ट कंडक्टर जो है वो सिल्वर होता है और जो पुअर कंडक्टर मेटल है वो हमारा लेड होता है। ये हमारा क्या है, लेड है। आगे है यहाँ पर देखिएगा, नॉन मेटल की बात करते हैं। नॉन मेटल में क्या होते हैं, जस्ट अपोजिट होते हैं, <coughs> जो इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट करते हैं, सो हम कह सकते हैं non metals have accept electron, जो भी जैसे कि एंड फॉर्म एनाइंस, और क्या करते हैं, एनाइन को बनाते हैं। फॉर एग्जाम्पल जैसे कि बात करते हैं यहाँ पर, यहाँ पर हम ले, लेते हैं जैसे कि यहाँ पर सल्फर है, क्लोरीन है, ये क्या है हमारे नॉन मेटल है। ऐसा क्यों है, क्योंकि इनका एटॉमिक नंबर 17 होता है तो इलेक्ट्रॉन भी 17 होते हैं। तो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन करेंगे तो 2 8 7, तो इनकी आउटर मोस्ट सेल में 7 इलेक्ट्रॉन होते हैं, तो अपने ऑक्टेट कंप्लीट करने के एक इलेक्ट्रॉन को गेन करते हैं। तो क्लोरीन जो है एक इलेक्ट्रॉन को गेन करके सी एल माइनस आयन बना लेता है। तो इस तरह से ये जो होते हैं हमारे क्या होते हैं, नॉन मेटल होते हैं, क्योंकि इन्होंने इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट किया है, राइट। जैसे कि सल्फर की बात करते हैं, सल्फर, सल्फर जो है यहाँ पर मैं ले सकता हूँ, यहाँ पर 16 होता है, इनका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन करेंगे तो कुछ ऐसा होगा, फर्स्ट सेल में 2 इलेक्ट्रॉन, सेकंड सेल में 8 और थर्ड सेल जो आउटर मोस्ट सेल है इनकी वैलेंसी सेल बोलते हैं। तो सल्फर की वैलेंसी सेल में 6 इलेक्ट्रॉन है और ये अपने ऑक्टेट कंप्लीट करने के लिए आठ करने, ऑक्टेट मतलब आठ करना चाहेंगे, तो आठ करने के लिए सल्फर क्या करेगा, 2 इलेक्ट्रॉन किसी से गेन करेगा और ये एनाइन बनाने, बनाएँगे, राइट। तो 2 इलेक्ट्रॉन गेन करके एस टू माइनस आयन इन्होंने बनाया, नेगेटिव आयन या एनाइन बनाया। तो ये क्या है, नॉन मेटल, क्योंकि ये इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट करते हैं, राइट। तो ये हमारे होते हैं नॉन मेटल की प्रॉपर्टी। यहाँ पर देखिएगा नॉन मेटल जो होते हैं, कुछ नॉन मेटल तो हमारे सॉलिड होते हैं, जैसे सल्फर हो गया, फास्फोरस है और आयोडीन। कुछ मेटल हमारे नॉन मेटल जो होते हैं वो लिक्विड होते हैं, जैसे कि ब्रोमीन एक ऐसा नॉन मेटल है जो लिक्विड फॉर्म में होता है, और अदर जो होते हैं ज़्यादातर हमारे नॉन मेटल गैसियस फॉर्म में होते हैं, राइट। तो बात करते हैं अगले पॉइंट की, non metal Oxides are generally acidic और न्यूट्रल। जो भी नॉन मेटल होते हैं, जैसे कि बात करते हैं कार्बन भी एक नॉन मेटल है, तो नॉन मेटेलिक ऑक्साइड होते हैं, मतलब नॉन मेटल जब ऑक्सीजन से रिएक्ट करते हैं, जैसे कि कार्बन ऑक्सीजन से रिएक्ट करके कार्बन डाइऑक्साइड बनाता है, तो ये कैसे नेचर के होते हैं, या तो ये एसिडिक नेचर के होंगे या ये हमारे कुछ न्यूट्रल होते हैं। जैसे कि बात करते हैं A L two O three, यहाँ पर ये तो मेटल है, ये एम्फोटेरिक है, A L two O three amphoteric है। यहाँ पर जैसे कि कुछ और हैं, जैसे कि सल्फर डाइऑक्साइड, सल्फर भी एक नॉन मेटल है और ये भी ऑक्सीजन से रिएक्ट करके सल्फर डाइऑक्साइड बनाएगा, तो ये भी हमारे एसिडिक नेचर के होते हैं, एसिडिक नेचर के हैं, राइट। तो जो नॉन मेटेलिक ऑक्साइड होते हैं वो एसिडिक नेचर और कुछ न्यूट्रल होते हैं, जैसे कि बात करते हैं N two O, N O, ये हमारे न्यूट्रल ऑक्साइड है, नॉन मेटेलिक ऑक्साइड है, राइट। तो इस तरह से अगला पॉइंट है, जो भी नॉन मेटल होते हैं do not evolve H two with mineral acid. बात करते हैं मिनरल एसिड की, जैसे कि सल्फ्यूरिक एसिड, तो कह रहे हैं कि नॉन मेटल जो होते हैं, नॉन मेटल मिनरल के, मिनरल एसिड के साथ रिएक्ट करके हाइड्रोजन गैस, गैस जो होती है इवॉल्व नहीं करते हैं। लेकिन यहाँ पर हम बात करते हैं मेटल की, जो भी मेटल होते हैं मिनरल एसिड से रिएक्ट करके वो हाइड्रोजन गैस को इवॉल्व करते हैं। जैसे कि बात करते हैं सल्फ्यूरिक एसिड मिनरल एसिड है, और ये हमारा जैसे कि बात करते हैं यहाँ पर सोडियम से रिएक्ट करेगा तो यहाँ पे बना लेगा N A two S O four बन जाएगा और यहाँ प्लस की हाइड्रोजन गैस रिलीज होगी। तो ये न-, जो मेटल होते हैं वो एसिड्स के साथ रिएक्ट करके हाइड्रोजन गैस, गैस इवॉल्व करते हैं, लेकिन यहाँ पर जो नॉन मेटल होते हैं एसिड से रिएक्ट करके हाइड्रोजन गैस इवॉल्व नहीं करते हैं, राइट। अगला यहाँ पर है मेटलॉइड। मेटलॉइड क्या होते हैं? मेटलॉइड मतलब होते हैं जिनमें मेटल एंड नॉन मेटल दोनों की प्रॉपर्टीज होती हैं, तो उनको हम मेटलॉइड्स कहते हैं। Both properties metal and non metals are called metalloids. तो इनमें दोनों प्रॉपर्टीज होती हैं मेटलॉइड में। इनके कुछ एग्जाम्पल हैं, जैसे कि सिलिकॉन हो गया, सिंबल इसका एस आई होता है, जर्मेनियम हो गया जी ई होता है सिंबल, आर्सेनिक है, आर्सेनिक का सिंबल होता है हमारा ए एस, आर्सेनिक का जो सिंबल है यहाँ पर हम लोग देख रहे हैं, यहाँ पर सिलिकॉन का सिंबल एस आई है, जर्मेनियम का सिंबल जी ई है, आर्सेनिक का सिंबल ए एस, एंटीमनी का एस बी होता है और टेल्यूरियम का टी ई होता है, राइट। तो ये हमारे कुछ एग्जाम्पल हैं उसके मेटोलाइट के। इसी में आ जाता है हमारा एक एलॉय होते हैं। एलॉय क्या होते हैं देखिएगा, an alloy is a mixture of metal to metal and metal and non metal. तो ये एलॉय जो होते हैं मेटल टू मेटल होते हैं, जैसे कि बात करते हैं ब्रास, इसमें कॉपर एक मेटल और जिंक दोनों का मिक्सचर होता है तो उसे ब्रास बोलते हैं। तो इनको जो मेटल टू मेटल या non metal to non metal जो होते हैं मिक्सचर, इनको हम एलॉय कहते हैं। या तो कोई दो मेटल होंगे या कोई एक मेटल और एक दूसरा नॉन मेटल का जो मिक्सचर होता है उनको एलॉय बोलते हैं, राइट।
तो ये हमारे क्या हैं, कुछ यहाँ पर प्रॉपर्टीज हैं यहाँ पर मेटोलाइट की। और यहाँ पर ये हमारा क्या है, ये फर्स्ट पार्ट है हमारा some basic concept of chemistry का। यहाँ पर chemistry का पहला चैप्टर है some basic concept of chemistry. तो ये चैप्टर हमारा क्या है, चैप्टर फर्स्ट है और पार्ट वन है, पार्ट वन। अगला पार्ट आएगा अगले दिन यहाँ पर। और अगर वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.